कुछ बच्चे जब कदम उठाते हैं तो ऐसे ऐसे कदम उठा लिया करते हैं कि ना घर वालों की चिंता होती है, ना अपने सम्मान की चिंता होती है, ना ही समाज की चिंता होती है। आज की जो घटना है वो इसी से संबंधित है। शादी के दिन ओयो होटल में पकड़ी गई दुल्हन और बारातियों ने कर दिया पूरा हंगामा। दोस्तों, उसके बाद कुछ ऐसा होता है कि पूरा यहाँ पर तांडव हो जाता है। आखिर क्या हुआ था, इस घटना के पीछे की सच्चाई को जानने के लिए आप हमारे वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। नमस्कार, मैं हूं सुदेश कुमार और Tirchhi Baat चैनल में आपका स्वागत है। यह घटना MadhyaPradesh के गढ़वा की है। MadhyaPradesh के गढ़वा में पिंकी नाम की एक लड़की रहा करती है जिसकी उम्र 22 साल है और वह अपने घर में अपने मम्मी पापा और अपना एक छोटा भाई है और एक छोटी बहन है निशा, जिसकी उम्र 19 साल है और मम्मी पापा के साथ आराम से रहा करती है, पढ़ाई लिखाई कर रही है। अब क्या होता है, पिंकी के पड़ोस में एक रजत नाम का लड़का रहा करता है जिसकी उम्र 21 साल है और रजत से पिंकी को प्यार हो जाता है। छत पर चढ़कर रोज उसे देखा करती, दोनों एक दूसरे को देखते हैं, दोनों को एक दूसरे से प्यार हो जाता है। दोनों मिलना चाहते हैं तो चुपके से दोनों मिल भी लेते हैं। और अब पिंकी रजत को अपनी छत पर बुला लिया करती रात को और छत पर उसके साथ संबंध बनाया करती। उसके बाद वह दूसरी छत पर कूद जाया करता। इसी तरह से मामला चल रहा होता है और यहाँ पर एक दिन वो दोनों ऊपर छत पर संबंध बना रहे होते हैं, तभी वहाँ पर पिंकी की माँ पहुँच जाती है और उन दोनों को नग्न हालत में छत के ऊपर संबंध बनाते हुए देख लेती है। माँ जैसी उन दोनों को देखती है तो माँ एकदम से गुस्से से लाल हो जाती है और ज़ोर ज़ोर से गाली देने लगती है। तो वहाँ से रजत फरार हो जाता है। पिंकी को वह नीचे पकड़ कर लाती है और फिर उसे अच्छी तरह से समझा देती है कि देख, देख जो तू ये कर रही है बहुत ही गलत है, हमारे घर की बदनामी हो जाएगी समाज के अंदर, तू ऐसा मत कर, यह बहुत बुरा काम है। उसको ध-, उसको धमका दिया जाता है, उसको समझा दिया जाता है। उसके बाद पिंकी की माँ और पिंकी का पिता यही समझते हैं कि अब यह मान जाएगी। उसके बाद पिंकी थोड़ा सा चुप रहती है और फिर पिंकी घर वालों से कहती है कि मुझे सिलाई सीखनी है। अब घर वाले सिलाई सीखने के लिए सोचते तो हैं एक बार कि ये बाहर जाएगी, लेकिन फिर बेटी की जिद के आ-, सामने झुक जाते हैं और पिंकी को सिलाई सीखने के पिंकी को सिलाई सीखने के लिए दूसरे घर भेजने लगते हैं। अब क्या होता है, यहाँ पर पिंकी सिलाई सीखने के लिए जाती तो है, लेकिन वह सिलाई सीखने के लिए घर से निकलती है और पहुंच जाती है ओयो होटल। ओयो होटल में वो अपने प्रेमी को वहीं पर रजत को बुला लिया करती और दोनों संबंध बनाया करते। इसी तरह से अब मामला चल रहा होता है। सिलाई सीखना तो बहुत दूर की बात है, वह तो अब ओयो होटल में अपनी रातें रंगीन किया करती और अपने प्रेम को परवान चढ़ाया करती। अब क्या होता है, यहाँ पर घर वालों को फिर से पता लग जाता है और अब घर वाले पिंकी का मोबाइल वगैरह छीन लेते हैं और पिंकी के ऊपर पिटाई भी लगा देते हैं और कह देते हैं कि आज के बाद तू घर से बाहर नहीं जाएगी, तूने तो बिल्कुल नाक ही कटा रखी है हमारी। पिंकी घर में रह जाती है, एक तरह से बंदी बनकर रह जाती है। लेकिन अभी भी उसके मन में रजत के लिए प्यार उमड़ रहा था। वह बार बार सोचती कि रजत से मुझे मिलना है, लेकिन अब घर वाले उसकी देख रेख कर रहे थे। अब दोस्तों, उसका जो पिता होता है उसके लिए लड़का ढूंढ देता है पड़ोस के गांव में और उसकी शादी तय कर दी जाती है। शादी के लिए धूमधाम से सारा कुछ सामान इकट्ठा किया जाता है और फिर शादी वाले दिन बारात घर पर चढ़ी हुई थी। घर वाले बारात में लगे हुए थे उसके स्वागत में और मेहमानों को खाना वाना खिलाने में। तभी पिंकी को मौका मिल जाता है और पिंकी वहाँ से फरार हो जाती है। पिंकी और रजत दोनों एक दूसरे के साथ भाग जाते हैं, पर उन्होंने कोई प्लानिंग नहीं की थी। तो वह कहते हैं कि अब चलो हम पहले होटल में ठहरते हैं और फिर ओयो होटल में जाते हैं। ओयो होटल का मालिक उनको जानता था क्योंकि वे ज़्यादातर वहाँ पर जाया करते थे। तो उस कमरे में जाकर ठहर जाते हैं और वहाँ जाकर संबंध बनाने लगते हैं। इधर जब फेरों का टाइम होता है तो पिंकी को ढूंढा जाता है। पिंकी अपने घर से गायब होती है। अब तो घर वालों के पाँव के नीचे से ज़मीन खिसक जाती है कि इस लड़की ने हमारी कितनी बेइज्जती करवाई। अब इसका फेरे का टाइम है, फेरे डलने का, और ये यहाँ से भाग चुकी है। तो इसको ढूंढने के लिए इधर उधर घूमने लगते हैं और बारात को और दूल्हे को भी पता लग जाता है कि लड़की फरार हो चुकी है। अब क्या होता है, पिंकी का छोटा भाई इधर उधर उसको ढूंढ रहा होता है तो ओयो होटल के बाहर जैसे वह जाता है तो उसको रजत की मोटरसाइकिल खड़ी हुई नज़र आ जाती है। उसके बाद वो अपने घर वालों को वहीं पर बुला लेता है और ओयो होटल के अंदर घुस जाता है। वहाँ जाकर कमरे में देखने के लिए कहता है तो ओयो होटल के जो मालिक होते हैं वह कहते हैं कि हम इस तरह से हम किसी की प्राइवेसी उजागर नहीं कर सकते, आप थाने में जाइए, वहाँ पर एप्लीकेशन दीजिए और पुलिस को हमारे पास लेकर आइए, तब हम कमरा खोलेंगे। तो पिंकी का जो छोटा भाई होता है इसी तरह से अपने घर वालों के साथ थाने जाता है, एप्लीकेशन दर्ज करवाता है और फिर पिंकी का दरवाज़ा खोला जाता है। दोस्तों, वहाँ पर जैसे दरवाज़ा खोला जाता है तो पिंकी वहाँ पर मिलती है और जो रजत होता है वह भी मिलता है। पुलिस रजत को हिरासत में ले लेती है। पिंकी को पिंकी घर वाले अपने घर ले आते हैं और घर आकर जब दूल्हे को पता चलता है कि पिंकी जो कि ओयो होटल में से आई अपने प्रेमी के साथ मिलकर, तो अब दूल्हा यहाँ पर शादी करने से मना कर देता है। वह कहता है कि मैं ऐसी लड़की के साथ शादी नहीं कर सकता जिसका मेरे प्रति कोई रुझाव ही ना हो, जो किसी और से प्यार करती हो और के साथ शादी से पहले अवैध संबंधों में है, तो मैं ऐसी लड़की का करूँगा क्या? यह कल को मेरे सर पर चढ़कर बोलेगी, मेरे घर से गायब हो जाया करेगी। तो यहाँ पर वह शादी करने के लिए तैयार नहीं होता है। अब बारात उल्टी लौटने का हिसाब किताब बन जाता है, लेकिन गांव वाले समाज के हिसाब से फिर यहाँ पर पिंकी की जो छोटी बहन होती है निशा, जो कि 19 साल की है, उसके साथ उस लड़के की शादी कर देते हैं और बारात को विदा कर देते हैं। पिंकी घर में रह जाती है और पिंकी के ऊपर कड़ा पहरा लगा दिया जाता है और अब पिंकी फ़िलहाल घर के अंदर ही है। तो दोस्तों, इस तरह से कई बार कहते हैं कि बेटियां पैदा होना गलत है, लेकिन दोस्तों, बेटियां पैदा होना गलत है और सही भी है। सही ऐसी है कि बेटियां ऐसी ऐसी भी हैं जो गोल्ड मेडल लाती हैं, अपने माँ बाप का नाम रोशन करती हैं। लेकिन गलत इसलिए कहते हैं लोग कि बेटियां इस तरह के कर्मकांड कर जाया करती हैं, उनका आत्मसम्मान मिट्टी में मिला दिया करती हैं ऐन मौके पर। तो इसीलिए समाज के लोग कुछ ये कहते हैं कि बेटी तो पैदा ही ना हो, इससे तो अच्छा यही है। वो इन्हीं कर्मों को देखकर कहते हैं माँ बाप, वरना बेटी माँ बाप का सर ऊंचा भी उठाती हैं, बड़े बड़े गोल्ड मेडल, बड़ा नाम करती हैं, खेलों में बेटियां हैं, अफसर भी बेटियां बनती हैं, आईएएस ऑफिसर भी बेटियां हैं, बहुत सारी फील्ड में बेटियां आजकल हैं। लेकिन ऐसी जो बेटियां हो जाती हैं, इनके कारण ही बेटियों को गालियां दी जाती हैं। तो आप इस लड़की के बारे में क्या कहना चाहोगे? यहाँ पर छोटी बहन जिसको कोई शादी नहीं करनी थी अभी, उसकी शादी कर दी जाती है और यह अब घर के अंदर एक तरह से कहते हैं बंदी की तरह रह रही है, इसको बंदी बनाकर रखा जा रहा है। दोस्तों, कभी भी ऐसे वैसे कृत्य ना करें जिससे आपकी और आपके परिवार का समाज में जो आत्मसम्मान है वो गिर जाए और लोग आपकी तरफ उंगली उठाकर बात करने लगे। अगर आपको हमारा प्रोग्राम अच्छा लगता है तो उसको शेयर ज़रूर कर दिया करें, हम आपके बहुत बहुत आभारी रहेंगे। अगला प्रोग्राम मैं बहुत जल्दी फिर से लेकर आऊँगा किसी सच्ची घटना के ऊपर। तब तक आप खुश रहें, सावधान रहें, रिश्तों की अहमियत को समझें। जय हिंद, जय भारत।